हेलो फ्रेंड्स, सो आज के व्लॉग में ओरियो का नहाना, ओरियो की ग्रूमिंग सब दिखाएंगे आपको। ओरियो को गर्म पानी से नहाना बहुत पसंद है, वैसे भी सर्दियां आ गई हैं और ओरियो अभी छोटा ही है तो थोड़ा इसे ध्यान से नहलाना पड़ता है। We always wait for a bright sunny day for him. तो आज धूप अच्छी निकली हुई है और ल्यूक वार्म वाटर यूज़ कर रहे हैं हम ओरियो को नहलाने के लिए। और ओरियो का जो शैम्पू है friends, as per his doctor हमें ये पहले पानी में घोलना पड़ता है ताकि इसको अच्छे से अप्लाई किया जा सके और फिर इसके बाद हम ओरियो की बॉडी पर फॉर्म बनाते हैं। और 10 to 15 minutes that has been prescribed time, इतनी देर हमें इसकी बॉडी पर इस शैम्पू को रखना पड़ता है। बट बिलीव मी, ओरियो को इससे कोई परेशानी नहीं होती, ये इसकी आइज़ में भी नहीं लगता और इसकी स्मेल भी बहुत तेज़ नहीं है। तो all together Oreo enjoys his bath. So यहाँ पे ओरियो की आइज़ फ्रेंड्स, थोड़ा वाटर चलता है डॉग्स की आइज़ से तो अच्छे से साफ़ हो जाएं तो किसी भी तरह का बैक्टीरिया इन्फेक्शन कुछ भी नहीं रहता। तो अभी फॉर्म बन गया था तो हमने इसकी बॉडी से लाइक शैम्पू को धो दिया है। आप देख सकते हैं कितना डर्ट, कितना डस्ट ओरियो की बॉडी से निकला है और जबकि इसको मैंने लास्ट संडे ही अभी नहलाया था। अच्छे से पानी इसकी बॉडी पर डालकर हम सारा शैम्पू निकाल देंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं है तो वो भी केमिकल्स ही, तो इसकी बॉडी में रहेंगे तो that will be wrong. तो यहाँ पे बड़े अच्छे से इसको नहला देंगे हम लोग। अच्छी क्वांटिटी में पानी यूज़ करेंगे। ओरियो के पंजे बहुत फरी हैं और इनमें भी डस्ट बैक्टीरिया वगैरह फंसता है तो अच्छे से साफ़ किया जाता है इनको भी। और यहाँ पे फ्रेंड्स पहले मैं इसके लिए टॉवल यूज़ कर रहा था, लेकिन वो कहीं ना कहीं इनसफिशिएंट पड़ता था, तो हम लोगों ने कॉटन का एक बड़ा कपड़ा रेडी करवाया ओरियो के लिए, डबल साइडेड। और क्योंकि ज़्यादा फरी है, ज़्यादा पानी रिटेन होता है इसके फ़र में, तो वो टॉवल कहीं ना कहीं इनसफिशिएंट रहता था। But this cotton cloth it really works very well. और यहाँ पे ओरियो को मज़ा भी बहुत आता है फ्रेंड्स, जब हम इसे रब करते हैं, सुखाने की कोशिश करते हैं। ये खुद भी कोशिश करता है, but he so much furry कि वो खुद से खुद को अच्छे से नहीं सुखा पाता, तो वो हमें करना पड़ता है। देखिए friends, he is also trying to dry himself ना। सो फ्रेंड्स, uh, साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो लोग भी पेट रखते हैं uh, उनको अच्छे से पता है कि डॉग्स के या कैट्स के इनके ईयर, कानों की सफाई बहुत ज़रूरी है अच्छे से, क्योंकि ये खुद से कर नहीं पाते। और इनके ईयर्स में स्पाइडर, मकड़ी जैसे छोटे छोटे जो हैं इंसेक्ट्स आ जाते हैं, जिससे ये अपना आ, कान को खुजाते रहेंगे। कई बार ये अपना नाखून से चोट भी लगा लेते हैं। ये अब ओरियो को हेयर ड्रायर की हेल्प से और थोड़ा सा सुखाएंगे। ज़्यादा तो नहीं यूज़ करूँगा मैं क्योंकि हीट वेव है और फ़र बड़ा सॉफ्ट रहता है इसका, बट ओरियो को बहुत मज़ा आता है इसमें, ये बहुत एंजॉय करता है इसको भी। सो, अब हम ओरियो को with the help of hair dryer यहाँ पे ड्राई कर रहे हैं और ये देखिए कितना एंजॉय करता है ये इसको। सो फ्रेंड्स, अगर मैं थोड़ा सा आपको ओरियो के बारे में बताऊं तो ओरियो इस टाइम मेरा four months and fifteen to sixteen days का है। But Oreo is such a beautiful and इसका टेम्परामेंट बहुत अच्छा है। He plays a lot. और जिस घर में छोटे बच्चे हों ओरियो ओरियो जैसे डॉग्स बहुत खुश रहते हैं वहाँ पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे ओरियो आई से एट्टी परसेंट तक ड्राई हो चुका है, ज़्यादा नहीं करेंगे हम। अब ये कॉम्बिंग के लिए भी रेडी है, तो इसको हम कॉम्ब करेंगे ओरियो को, फिर उसके बाद इसको हम थोड़ी देर धूप में बिठाएंगे। ये हमारे ओरियो की कॉम्ब है। सो कॉम्बिंग के बेनिफिट्स फ्रेंड्स, एक तो ब्लड ब्लड सर्कुलेशन जो है बहुत अच्छा रहता है इनकी बॉडी में, पूरी बॉडी में, स्किन में, और फ़र जो है वो बड़े अच्छे से ग्रो करता है। और धीरे धीरे आप देखिएगा कि ओरियो जो ब्रीड है इसका फ़र इतना ज़्यादा ग्रो करता है कि ये ज़मीन को जब चलते हैं तो इनका फ़र ज़मीन को टच करना शुरू कर देता है, इतने ज़्यादा फरी होते हैं ये। And they look beautiful. So यहाँ पे अगर आप इसको रेगुलर ब्रशिंग करते रहेंगे तो ना तो इसके बाल उलझेंगे। और फ्रेंड्स, ओरियो की एक और, इस ब्रीड की एक और ख़ास बात बता रहा हूँ मैं आपको। सो बेसिकली ओरियो जो है वो शिट्ज़ू और लासा एप्सो का मिक्सचर है, तो बेसिकली ओरियो she एप्सो है। एंड uh, इस ब्रीड में कोट शेड बिल्कुल ना के बराबर होता है। Although Oreo is very furry, लेकिन ओरियो का कोट शेड बिल्कुल ज़ीरो है फ्रेंड्स। दो से तीन बार कॉम्बिंग करनी पड़ती है हमें ताकि बाल इसके ना उलझें, लेकिन कोट शेड वाली कोई प्रॉब्लम ओरियो के साथ नहीं है friends. And as you know it's a toy breed, तो छोटे घरों के लिए सिटी में जो हम लोगों के दो से तीन कमरों के मकान होते हैं, ओरियो जैसे डॉग बड़े अच्छे से एडजस्ट करते हैं। बड़ा अच्छा गार्ड डॉग है ओरियो यहाँ पे। तो हमारा एक्सपीरियंस है कि ओरियो जैसे डॉग छोटे घरों के लिए आइडियल डॉग्स हैं। ऑल्दो हम इसके फ़र को कुछ इस तरह से मेंटेन करते हैं, बट ये खुद को शेक करके फिर दोबारा से उसी तरह से खुद को कर लेता है, बट स्टिल ओरियो बहुत प्यारा लगता है फ्रेंड्स। और आप देख ही सकते हैं ओरियो रेडी है। और ये वेरी इंपॉर्टेंट हमारे ओरियो का टिक्स पाउडर, ऑल्दो इसे टिक्स नहीं है, ओरियो को कोई ऐसे इश्यूज़ नहीं है, but still precaution is better than cure. तो हम इसके बॉडी में टिक्स पाउडर और में टिक्स पाउडर डाल के रखते हैं फ्रेंड्स। और अभी ओरियो का फेवरेट टाइम, ओरियो को धूप में बैठना बहुत पसंद है। यहीं अपना ओरियो ब्रेकफास्ट करेगा, थोड़ी देर रेस्ट करेगा और now he will enjoy the sun.